Hello friend, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। तो देखिए बेटा, आ, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अगर आप लोग को आ, क्लास टेंथ की साइंस पढ़नी है, इंपॉर्टेंट सही तरीके से अगर आप लोगों को पढ़ना है तो आप लोग को मैं बता दूं। पहले तो वेटेज देखिए, पहले तो वेटेज देखिए। वेटेज के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो जो हमारी यूनिट वन है, जो हमारी यूनिट वन है, यूनिट वन, इस यूनिट वन में चैप यूनिट वन का नाम है chemical substances. Chemical substances chemical substances के nature and behaviour, chemical substances के नेचर एंड बिहेवियर। तो जो केमिकल सब्सटेंसेस का नेचर और बिहेवियर है, यानी कि फर्स्ट यूनिट जो है अपनी, ये first unit basically twenty five marks की है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स की। तो ट्वेंटी फाइव मार्क्स को अगर हमें लेना है तो इसमें कुछ हमें क्वेश्चंस पढ़ने पड़ेंगे। जैसे कि आप लोग को पता भी होगा, मैंने दस दस क्वेश्चन हर चैप्टर के डाल दिए, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग उन्हें पढ़ रहे होंगे। उसके अलावा अगर आपको टॉपिक से पढ़ना है, अगर आप लोग को टॉपिक से पढ़ना है तो do not miss these these topics. अगर आपको केमिस्ट्री में टॉपिक्स पढ़ने हैं तो देखिए, सबसे पहले आप लोग को ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन पढ़ना है चैप्टर नंबर वन में। Oxidation and reduction, they combine to form redox reaction, first topic. Second topic decomposition reaction. Third topic third topic आप लोग को जो पढ़ना है, थर्ड टॉपिक जो पढ़ना है आप लोग को बेसिकली एक इस टाइप की रिएक्शन जो इसमें हम स्लेक्ट लाइम को क्विक लाइम क्विक लाइम को स्लेक्ट लाइम में चेंज करते थे, quick quick lime to slaked lime, quick lime को स्लेक्ट लाइम में चेंज करना। तो ये चैप्टर नंबर वन की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसके अलावा अगर हम और बात करेंगे इसके अलावा अगर हम और बात करेंगे तो देखिए हमारे पास और क्या है। उसके अलावा हमारे पास इसके अलावा हमारे पास आप लोगों के पास यहाँ आ जाएगा हमारे पास आ, एक और टॉपिक है that is called, हम जिसे कहते हैं कोरोजन।
rancidity, हम इन्हें मिस नहीं कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिन्हें हम मिस नहीं करना चाहेंगे और मैं उम्मीद करता हूँ आप मिस करेंगे भी नहीं। ये चैप्टर नंबर वन के हैं। अगर चैप्टर नंबर टू पे आएंगे, चैप्टर नंबर टू पे, तो चैप्टर नंबर टू में सबसे पहले हम लोग के पास एसिड एंड बेस की property, acid and base properties, और इसके बाद P H, P H, N C E R T के question, N C E R T questions, N C E R T question second chapter के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एन सी ई आर टी के। थर्ड पार्ट N C E R T के अलावा chlor alkali process,
मोम निकल जाएगा ना।
chlor alkali process. इसके अलावा आप लोग को चैप्टर के लास्ट में बेकिंग सोडा वगैरह मिल जाएंगे, बेसिकली कुछ केमिकल कंपाउंड जिसके अंदर से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो बेकिंग सोडा का फॉर्मेशन वगैरह जरूर आना चाहिए बेटा आप लोग को, बेकिंग सोडा का फॉर्मेशन और इसके यूजेज। इसके अलावा पी ओ पी, इसके अलावा P O P, P O P plaster of Paris है यहाँ पे इसका मतलब। और एक पी ओ पी के अलावा आप लोग के पास, पी ओ पी के अलावा आप लोग के पास एक टॉपिक और होना चाहिए, that is pop test, जिसमें हम हाइड्रोजन गैस का पता लगाते हैं, पॉप टेस्ट। इसके अलावा आप लोग बेटा जो मैंने टेन क्वेश्चंस कराए हैं, जो टेन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे जो मैंने कराए हैं, उनको ज़रूर करें, उनको ज़रूर करें। कहीं ना कहीं पेपर वहीं से बन रहा है, गारंटेड पेपर वहीं से बन रहा है। चैप्टर नंबर थ्री पे आ जाइए। तो अगर आप चैप्टर नंबर थ्री की बात करेंगे, चैप्टर नंबर थ्री की बात करेंगे तो चैप्टर नंबर थ्री में सबसे पहले property of property of metal and non metal के एक्सेप्शन आप लोगों को पता होना चाहिए। याद रखिएगा, एक्सेप्शन एक्सेप्शन पता होना चाहिए।
बिल्कुल भी नहीं गया। नहीं गया।
इसके अलावा रिएक्टिविटी सीरीज कैसे बनी है, रिएक्टिविटी सीरीज रिएक्टिविटी सीरीज के अलावा रिएक्टिविटी सीरीज के अलावा
पागल, फिर तो मेरा हाथ फिसलेगा। चलो।
property of property of ionic compound, property of ionic compound, property of ionic compound के बाद आप लोग जो अगला कर सकते हैं वो कर सकते हैं बेसिकली मेटलर्जी। मेटलर्जी मेटलर्जी जिसके अंदर आप लोग को तीन तरीके के मेटल को एक्सट्रैक्ट करना बताया गया होगा, हाई वालों को, मिडल वाले को और लो वालों को। इनको बेसिकली एक्सट्रैक्शन, इनका एक्सट्रैक्शन भी आएगा एग्जाम में, जहाँ पे एक आपको प्रॉपर्टी और मिल जाएगी, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वहाँ पे आप लोग को जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक तो थर्मिट रिएक्शन कर लेनी है आप लोग को। थर्मिट रिएक्शन के अलावा आप लोग को इलेक्ट्रोलाइसिस कर लेनी है, इलेक्ट्रोलाइसिस इलेक्ट्रोलाइसिस कर लेनी है। इसके अलावा आप लोग को गैंग की डेफिनेशन बेटा कर लेनी, गैंग की। इसके अलावा आप लोगों को क्या और कर लेना है, इसके अलावा आप लोग को रोस्टिंग की डेफिनेशन कर लेनी है, रोस्टिंग डेफिनेशन। उसके अलावा रोस्टिंग के अलावा कैल्सिनेशन की कर लेनी है, कैल्सिनेशन। कैल्सिनेशन के अलावा भी आप लोग को एक एक और चीज़ करना है जो कि है आप लोग का सीना बार का एक्सट्रैक्शन। सीना बार जिसे हम एच जी एस बोलते हैं, सीना बार का एक्सट्रैक्शन, सीना बार का एक्सट्रैक्शन भी आप लोग को करना है। सीना बार का एक्सट्रैक्शन मरकरी सल्फाइड रोस्टिंग में आपको ये कहीं ना कहीं मिल जाएगा। नेक्स्ट है आप लोग को चैप्टर नंबर फोर पे आ जाइए। तो चैप्टर नंबर फोर में अगर हम लोग देखेंगे तो चैप्टर नंबर फोर में चैप्टर नंबर फोर में आप लोग के पास property of covalent bond, property of covalent bond, property of covalent के बाद structure of benzene, structure of benzene, homologous series, homologous series. तो ये तीन टॉपिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, होमोलोगस सीरीज, होमोलोगस सीरीज और इसके बाद allotropes of carbon, allotropes of carbon काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोनों बेटा, एक ग्रेफाइट ग्रेफाइट और दूसरा डायमंड। इनकी प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन आ सकता है कि भाई ग्रेफाइट इलेक्ट्रिसिटी पास करेगा, इलेक्ट्रिसिटी पास करेगा और डायमंड इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं करेगा, इसका रीजन आपसे पूछ सकता है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। इसके अलावा All chemical reaction of all chemical reaction reaction of organic compound organic compound like combustion combustion addition addition hydrogenation hydrogenation substitution etcetera substitution etcetera। तो बेटा ये सारे इम्पोर्टेंट इस चैप्टर के कंसेप्ट है। इसके अलावा एक और चीज़ है, एक चीज़ जो मैं आप लोग को बता दूं, मिसेल्स फॉर्मेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। मिसेल्स फॉर्मेशन चैप्टर के सबसे लास्ट में आप लोग को मिल जाएगा, जिसे हम सामुनीकरण कहते हैं, सामुनीकरण, तो ये आप लोग को मिल जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि आप लोग क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप भी इसको काफ़ी, ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है आप लोग का कि भाई आप लोग क्या लिखो, क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप लिखिए, क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप, ये भी आप लोग का आ सकता है। इसके अलावा टेन क्वेश्चंस जो मैंने कराए हैं इनको आप लोग कर लीजिए, इसे बाहर पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप लोग को। इस, आ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने बताए हैं, इन्हीं में से कहीं ना कहीं पेपर आगे पीछे घूम रहा है। इसके अलावा chapter number five chapter number five में चैप्टर नंबर फाइव में आप लोग को आप लोग को मेंडलीव के टेबल की प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए। Mendeleev periodic table, Mendeleev periodic table, modern periodic table, modern periodic table, periodic table, find out valency up to twenty element, first twenty element है यहाँ पे, यानी कि इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जैसे भी आप लोग लिखते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उम्मीद करता हूँ सबको आता होगा electronic configuration, K L M cell वाला बेटा आप लोग। इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा आप लोग के पास है, इसके अलावा फैक्ट ऑफ the table, जैसे फैक्ट में आप लोगों को एटॉमिक साइज का पता होना चाहिए कि आप लेफ्ट टू राइट जाते तो क्या होता है एटॉमिक साइज में, left to right, left to right, up to down of to the periods. इसके अलावा metal, metallic property, metallic property, non metallic property, non metallic property, non metallic property. इसके अलावा एक और है बैलेंसी जिसे हम बोलते हैं बैलेंसी। तो इन सब का आपको पता होना चाहिए कि इस तरफ जाइएगा तो क्या होगा, लेफ्ट टू राइट जाएगा तो क्या होगा, ये आप लोग को पता होना चाहिए। तो चैप्टर नंबर फाइव में मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट प्रोबेबली जो क्वेश्चन होगा वो आप लोग का फैक्ट से ही आएगा, ये मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, फैक्ट से आएगा। बाकी टेन क्वेश्चंस जो मैंने करा है वो ज़रूर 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 करना, उसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन आप लोगों से आ सकता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उनमें से कोई दस क्वेश्चन में से कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। उसके बाद आप लोग जब केमिस्ट्री ख़त्म कर लेंगे, यानी ट्वेंटी फाइव मार्क्स ख़त्म कर लेंगे आप लोग, तो आप लोग आ जाते हैं यूनिट टू पे। और यूनिट टू का नाम है यूनिट टू का नाम है world of living, world of living. तो एग्जाम में कितना वेटेज रहने वाला है इसका? वेटेज रहने वाला है आप लोग का ट्वेंटी थ्री मार्क्स का, ट्वेंटी थ्री मार्क्स का वेटेज रहने वाला है। तो वेटेज ट्वेंटी थ्री मार्क्स का रहने वाला है। और उसके अलावा अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो चैप्टर नंबर सिक्स में सबसे पहले सिक्स आता है। चैप्टर नंबर सिक्स यानी लाइफ प्रोसेस। और अगर लाइफ प्रोसेस आता है तो लाइफ प्रोसेस से जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट आप लोगों के पास सामने निकल के आएगा, जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट आप लोगों के सामने निकल के आएगा वो ये है कि सबसे पहले तो आप लोग देखिए, सबसे फर्स्ट चीज़ आप लोग ध्यान रखिए, छोटे छोटे डेफिनेशंस, स्मॉल डेफिनेशंस आप लोग को पढ़ने हैं, स्मॉल डेफिनेशन पढ़ने हैं, first concept. Second second digestion में आप लोगों का जो डेफिनेशन आने की चांसेस है वो ज़्यादा है, यानी कि आप लोगों से यहाँ पे uses of H C L पूछ सकते हैं, uses of H C L. इसके अलावा काइम की डेफिनेशन पूछ सकते हैं, चाइम भी काफ़ी बच्चे बोलते होंगे। इसके अलावा किसी एंजाइम का फंक्शन पूछ सकता है, किसी एंजाइम का फंक्शन, जैसे कि पेप्सिनोजन का फंक्शन पूछा जा सकता है, पेप्सिनोजन का फंक्शन। इसके अलावा इमल्सिफिकेशन, इमल्सिफिकेशन, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों से पूछी जा सकती है डाइजेशन में। इसके बाद आप अगर आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा, तो आगे अगर आप बढ़ते हैं थोड़ा सा, तो यहाँ पे आप लोग के पास आप लोग के पास
थोड़ा बोले चाचा।
difference between difference between
हमर चादर।
inhalation and exhalation, difference between inhalation and exhalation. इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा आप लोग के पास रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन के पाथवेज, रेस्पिरेशन के पाथवेज तीन टाइप के पाथवेज मिलेंगे आपको, aerobic, non aerobic, aerobic, anaerobic और लैक ऑफ ऑक्सीजन, यानी presence of oxygen, absence of oxygen और लैक ऑफ ऑक्सीजन। ये टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट मानी जाती है। इसके अलावा अगर आप आगे बढ़ेंगे इसके अलावा अगर आप आगे बढ़ेंगे तो डबल सर्कुलेशन आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। डबल सर्कुलेशन, डबल सर्कुलेशन और difference between difference between arteries arteries and veins, difference between arteries and veins. इसके अलावा एक और डिफरेंस जो बहुत काफ़ी पॉपुलर रहता है एग्जाम में, difference between xylem and phloem, xylem and phloem, difference between xylem and phloem. इसके अलावा इसके अलावा आप लोग के पास और आ सकता है एक्सक्रेटरी सिस्टम, और एक्सक्रेटरी सिस्टम इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक्सक्रेटरी सिस्टम का डायग्राम, डायग्राम किडनी के बारे में लिखने को आ सकता है, kidney, ureter, ureter, urinary bladder, urinary bladder, urinary bladder etcetera, याद रखिए। तो ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। डायग्राम की अगर आप बात करेंगे, बच्चे पूछते हैं, काफ़ी बच्चे पूछते हैं सर डायग्राम कौन सा करें, तो डायग्राम अगर आप लोगों को करना है ना बेटा, तो पहला डायग्राम पहला डायग्राम अगर आपको करना है तो एक्सक्रेटरी सिस्टम का कीजिए। एक्सक्रेटरी सिस्टम, हार्ट नहीं आएगा, नहीं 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 नहीं, हार्ट नहीं आएगा। एक्सक्रेटरी सिस्टम और डबल सर्कुलेशन, डबल सर्कुलेशन का डायग्राम, बस एक्सक्रेटरी सिस्टम और डबल सर्कुलेशन में आपका काम बन जाएगा। इसके अलावा और क्या आ सकता है, तो और आ सकता है भाई हेमोडायलिसिस, हेमोडायलिसिस आ सकता है। आर्टिफिशियल किडनी के बारे में लिखने को आ सकता है पैराग्राफ में, आर्टिफिशियल किडनी क्या होता है। इसके अलावा स्टोमेटा आ सकता है, फंक्शन ऑफ स्टोमेटा आ सकता है, फंक्शन ऑफ स्टोमेटा आ सकता है, फोटोसिंथेसिस, Raw material for photosynthesis, raw material for photosynthesis, ये सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये सारे आ सकते हैं। ये चैप्टर नंबर सिक्स से थे। अब हम चैप्टर नंबर सेवन पे आते हैं। अगर चैप्टर नंबर सेवन की हम बात करेंगे तो चैप्टर नंबर सेवन में सबसे पहले देखिए फाइटो हार्मोन, फाइटो हार्मोन यानी कि प्लांट हार्मोन के बारे में, प्लांट हार्मोन के बारे में आ सकता है। फाइटो हार्मोन यानी प्लांट हार्मोन के बारे में आ सकता है। इसके अलावा फाइटो हार्मोन यानी प्लांट हार्मोन के बारे में आ सकता है। इसके अलावा आप लोग पास reflex action, reflex action, reflex arc, इसके अलावा रिफ्लेक्स एक्शन, रिफ्लेक्स आर्क, और आप लोग के पास movement, movement of plant, movement of plant. इसके अलावा हाँ जी, तो मूवमेंट ऑफ प्लांट, और इसके अलावा आप लोग बोल सकते हैं एक सिंपल सा होता है वॉलेंट्री, वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री में difference, voluntary action and involuntary action में डिफरेंस। तो ये चैप्टर नंबर सेवन से रहेंगे, इसके अलावा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है चैप्टर नंबर सेवन में। और हाँ, चैप्टर नंबर सेवन में एक और चीज़ आप लोग ज़रूर कर लें, ब्रेन, और ब्रेन के बेसिकली हर पार्ट के फंक्शन कर लें, हर पार्ट के फंक्शन कर लें कि कौन सा पार्ट इन्वॉल्व रहता है, हंगर एसोसिएट कौन सा रहता है, इस तरीके से। अगर आप रिप्रोडक्शन की बात करेंगे, देखिए सबसे पहले आ, हर चैप्टर के मैंने टेन टेन क्वेश्चंस करा रखे हैं। सबसे पहले आप उन टेन को ज़रूर देखें और उन टेन में आपको ज़रूर हेल्प मिल जाएगी, अच्छी खासी हेल्प मिल जाएगी और अच्छा खासा आइडिया भी हो जाएगा आप लोगों को कि एग्ज़ाम कैसा आने वाला है, एग्ज़ाम कैसा आने वाला है। तो इस तरीके से आप लोग को आइडिया हो जाएगा। तो चलिए हम लोग रिप्रोडक्शन से देख लेते हैं। चैप्टर का नाम रिप्रोडक्शन, और रिप्रोडक्शन से अगर हम लोग देखेंगे, अगर हम बात करेंगे रिप्रोडक्शन की, तो रिप्रोडक्शन की बात अगर हम लोग करते हैं तो सबसे पहले एक कॉमन डिफरेंस होता है, difference between sexual and asexual. अब बच्चे कहते हैं काफ़ी आसान सा क्वेश्चन, लेकिन ये आ जाता है, सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में डिफरेंस। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप लोग को बता दूं, दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, डिफरेंस डिफरेंस तो नहीं है, डिस्क्राइब करने को आएगा, describe two two S T Ds, S T D S sexual transmitted disease, यानी एक एच I we हो जाएगा और दूसरा आप लोग का एच I V AIDS के अलावा एच I V AIDS के अलावा जेनिटियल हर्पस ले लीजिए, जेनिटियल हर्पस जेनिटियल हर्पस ले लीजिए इस तरीके से। इसके अलावा आप लोग के पास और क्या आ सकता है भाई, तो फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन आ सकता है, डायग्राम आ सकता है आप लोग के पास। किस चीज़ का डायग्राम, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का डायग्राम, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का डायग्राम। इसके अलावा और आ सकता है आप लोग के पास डायग्राम, डायग्राम ऑफ, इसके अलावा आप लोग के पास आ सकता है diagram of bisexual flower, bisexual flower आ सकता है, बाइसेक्सुअल फ्लावर आप लोगों के पास आ सकता है, डायग्राम ऑफ बाइसेक्सुअल फ्लावर। और आप लोगों से फंक्शन पूछे जा सकते हैं, सारे पार्ट्स के फंक्शन पूछे जा सकते हैं। और मैं इसमें देखिए इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, तो आप लोग को इस टाइप के दस क्वेश्चन मैं सॉल्व करा दूंगा रिप्रोडक्शन चैप्टर के, तो उसको ज़रूर देख लें और आप लोग को ज़रूर वहाँ से हेल्प मिल जाएगी, उन टेन क्वेश्चन से आपको ज़रूर हेल्प मिल जाएगी। अब हम बात करें आगे हेरिडिटी की, तो हेरिडिटी में देखिए chapter number chapter number nine में हेरिडिटी में आप लोग के पास अगर हम हेरिडिटी की बात करें तो हेरिडिटी में सबसे जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट देखा गया है वो देखा गया है सेक्स डिटर्मिनेशन। सेक्स डिटर्मिनेशन अवश्य कर ले, ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। सेक्स डिटर्मिनेशन के अलावा सेक्स डिटर्मिनेशन के अलावा mono hybrid cross, mono hybrid cross, father of genetics यानी मेंडल के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ें, फादर ऑफ जेनेटिक्स है मेंडल, मेंडल के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लें। इसके अलावा छोटे डेफिनेशंस या फिर आप बोल सकते हैं कि कैबेज किस तरीके से artificial selection artificial selection evolution में मेन रोल प्ले करता है, यानी कि मिला जुला के आप लोगों के पास से इवोल्यूशन से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चार्ल्स डार्विन के बारे में पूछा जा सकता है कि चार्ल्स डार्विन कौन थे, तो इस तरीके से भी एक क्वेश्चन आ सकता है। साइंटिफिक नेम भी पूछे जा सकते हैं आप लोगों के पास से, साइंटिफिक नेम पूछे जा सकते हैं आप लोगों से, साइंटिफिक नेम पूछे जा सकते हैं। और साइंटिफिक नेम जो होंगे, साइंटिफिक नेम जो होगा आप लोगों के पास, साइंटिफिक नेम, तो साइंटिफिक नेम सबसे पहला साइंटिफिक नेम आपसे पूछा जा सकता है पी प्लांट, गार्डन पी का, और दूसरा आपसे पूछा जा सकता है ह्यूमन का। ठीक है, तो गार्डन पी का तो आप लोग पता है पाइसम सैटिवम, और ह्यूमन का होमो सेपियंस। तो ये आप लोग के पास ये पूछा जा सकता है चैप्टर नंबर नाइन से। अब नेक्स्ट है आप लोग के पास नेचुरल फिनोमिनन। नेक्स्ट यूनिट है नेचुरल फिनोमिनन। नेचुरल फिनोमिनन की अगर हम बात करें, नेचुरल फिनोमिनन, तो नेचुरल फिनोमिनन की अगर हम बात करें तो टोटल वेटेज जो लेता है, टोटल वेटेज है ट्वेल्व मार्क्स की। और इसके अंदर, इस यूनिट के अंदर बेसिकली आप लोग की लाइट एंड ह्यूमन आई आ जाएगा, ह्यूमन आई आ जाएगी। तो अगर हम इसकी बात करें, इस कंसेप्ट की बात करेंगे, तो इसके अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट है, तो एक तो आप लोग ध्यान रखिए रे डायग्राम आना ही आना है। रे डायग्राम के अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। रे डायग्राम एन सी ई आर टी के न्यूमेरिकल अवश्य कर लें, न्यूमेरिकल जरूर कर लें, एन सी ई आर टी न्यूमेरिकल जरूर तैयार कर लें। इसके अलावा कनकेव एंड कन्वेक्स मिरर के यूजेस, मिरर के यूजेस यूजेस और इसके अलावा टेन क्वेश्चंस जो मैं करा रहा हूँ चैप्टर नंबर टेन के, और टेन क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूँ चैप्टर नंबर इलेवन के, उन्हें ज़रूर पढ़ लें बेटा, वहीं से कहीं ना कहीं आपका आ जाएगा। चैप्टर नंबर इलेवन में आई नहीं आएगा, आप लोग टेंशन मत लीजिए। यहाँ से आप लोग उससे एंगल ऑफ डेविएशन पूछ सकता है, एंगल याद रखिएगा, एंगल ऑफ डेविएशन आप लोगों से पूछा जा सकता है। डिस्पर्जन ऑफ लाइट पूछा जा सकता है, डिस्पर्जन ऑफ लाइट, या किसी भी, या फिर या फिर कोई नेचुरल फिनोमिनन से क्वेश्चन आ सकता है, जो मैं आप लोग को उन टेन क्वेश्चंस में डिस्कस कर दूंगा। उन टेन क्वेश्चनों को जरूर देखें, उन टेन क्वेश्चनों में नेचुरल फिनोमिनन को भी डिस्कस कर दूंगा। नेक्स्ट, अब अगर हम बात करें नेक्स्ट यूनिट की, नेक्स्ट यूनिट है effect of current. Effect of current ये भी फिजिक्स का ही है बेसिकली, और ये है थर्टीन मार्क्स का। तो वेटेज जो है इसका तो ज़्यादा नहीं, थर्टीन मार्क्स का है। इससे भी इससे भी आपका इसमें जो आएगा इलेक्ट्रिसिटी आता है, electricity and magnetic effect, magnetic effect. तो देखिए मैं आप लोग को इलेक्ट्रिसिटी के टेन क्वेश्चंस करा चुका हूँ, आप उन्हें पहले कर लें। एन सी ई आर टी के न्यूमेरिकल ज़रूर कर लें, एन सी ई आर टी के न्यूमेरिकल अवश्य कर लें। इसके अलावा एन सी ई आर टी के न्यूमेरिकल्स के अलावा ओम्स लॉ पढ़ें, ओम्स लॉ पढ़ें। ओम्स लॉ के अलावा आप लोग यहाँ से छोटी छोटी डेफिनेशन जैसे पोटेंशियल डिफरेंस की, करंट की, सर्किट की, इन सब की डेफिनेशंस को पढ़ें, रेजिस्टेंस की, रेजिस्टेंस की, इसके अलावा Joule of heating effect, Joule of heating effect और इसके ऊपर न्यूमेरिकल और मेरे कराए हुए टेन क्वेश्चंस जरूर। तो इस तरीके से आप इनको तैयार कर सकते हैं। और रही बात चैप्टर नंबर थर्टीन की, तो चैप्टर नंबर थर्टीन में भी आप लोग सबसे पहले सोलेनोइड को तैयार करें। Solenoid, E M I, electromagnetic induction, right hand thumb, right hand thumb rule, motor and generator, motor and generator, motor and generator के अलावा electric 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 accidental accident prevention devices, इनको पढ़ लें, जैसे कि एम सी बी, वायर्स, कौन सा वायर कहाँ यूज होगा, उन्हें पढ़ें। इसके अलावा ये हो जाएगा आप लोग का और मेरे कराए हुए टेन क्वेश्चंस, टेन क्वेश्चन। तो ये आप लोग को गारंटेड इस तरीके से आप लोग के पास जो टोटल मार्क्स हो गया नेचुरल बिहेवियर से वो twenty five, natural and behaviour, nature and behaviour chemical substances से, लिविंग वर्ल्ड से आप लोगों का हो गया twenty three marks, natural phenomenon से हो गया आप लोगों के पास ट्वेल्व मार्क्स, और इसके अलावा इफेक्ट ऑफ करंट से आप लोगों के पास हो गया थर्टी। तो ये जो टोटल कहीं ना कहीं पहुंच जाता है वो पहुंच जाता है सिक्सटी सॉरी सेवेंटी थ्री पे, सेवेंटी थ्री। तो सेवेंटी थ्री मार्क्स का ये हो गया। अब बच गया सेवन मार्क्स। तो सेवन मार्क्स के लिए आप लोग को लास्ट के वो तीन चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे, जिनमें से लास्ट के तीन चैप्टर्स में कुछ भी आप लोग ये देख लीजिए वो natural nature natural phenomenon related है, वहाँ आप ज़्यादा मेहनत ना करें, वहाँ आप ज़्यादा मेहनत ना करें।